अच्छा सर, अब fighter पे आ जाते हैं। स्क्वाड्रन लीडर बशीर खान आप बने और सिद्धार्थ आनंद की फिल्म इंडियन एयरफोर्स वर्दी पहनी, Hrithik Roshan, दीपिका, anil kapoor सर, तो उसके बाद fighter के बाद आपको कैसा लग रहा है?
यार ईशान, इतनी, इतने सालों से मैं, मैं एक्टिंग कर रहा हूँ, लेकिन कभी कुछ ऐसा रिलीज़ नहीं हुआ है कि मैं बाहर जाऊँ तो लोग बोल रहे हैं अरे बशीर मियाँ या akshay oberoi तुम fighter में थे ना।
क्या?
तो ऐसी बड़ी फिल्म में आना, उसका प्रभाव जो है, उसका, उसका जो इम्पैक्ट होता है, मुझे अब जा कर के रियलाइज़ हुआ है। एंड ऑनेस्टली ये बहुत इंपॉर्टेंट है एक एक्टर के लिए, because ये धंधा है, कला है लेकिन धंधा है, और धंधे में ये बहुत ज़रूरी है। तो जब कोई फिल्म पैसा कमाती है और दर्शक तक पहुंचती है तो एक्टर का बहुत भला होता है उसमें।
हाँ,
तो thank you Siddharth Anand, Mamta Anand, I love you.
और उनकी तो शायद होम बैनर की फर्स्ट फिल्म थी, उन्होंने आपको लिया और बहुत अच्छा बॉक्स ऑफिस गया, नेटफ्लिक्स पे सारे रिकॉर्ड तोड़े।
Yes, पहली फिल्म यस, यस।
तो सर कोई सेट की बात हो ऋतिक सर, अनिल सर के साथ की कुछ आप शेयर करना चाहें?
यार उनके साथ बहुत मज़ा आया। देखो अनिल साहब के साथ मैंने बहुत काम किया है पहले, मैंने छोटे-छोटे थार किया, एक छोटा रोल किया, एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा मैं एक छोटा रोल किया।
थार,
फिर सिलेक्शन डे एक नेटफ्लिक्स का शो था जो उन्होंने प्रोड्यूस किया था, तो उन्होंने मेरी जर्नी देखी है कि मेरा ग्रोथ देखा है कि एक एक छोटा छोटा कर करके तू इधर आ गया।
ओके, हाँ,
तो वो भी काफ़ी उनको लगता था कि यार ये बंदा कर रहा है, मतलब सही है। दीपिका के साथ भी मैंने piku किया था एक छोटा scene. And Siddharth and Mamta Anand ने एक वेब शो प्रोड्यूस किया था फ्लैश, जिसमें मैंने एक ट्रांसजेंडर ट्रांसवेस्टाइट फ्लैश ट्रेड ओनर का रोल निभाया था।
फ्लैश, ओ
वो इरोस नाउ पे आया था, लेकिन इरोस नाउ ही बंद हो गया तो उसको ज़्यादा चला नहीं, लेकिन वहाँ से fighter मिली। तो ये एक फिल्म जो फुल सर्कल बोलते हैं ना, चीज़ें ऐसे फुल सर्कल घूमती हैं, मुझे ये फिल्म ऐसे ही लगती है। मैं बचपन में Hrithik Roshan का फ़ैन था, मैं उनकी फिल्में देखता था तो ऐसा लगता था हमारी आंखें सेम है, मैं भी एक्टर बन सकता हूँ।
हाँ, दोनों की।
तो ये फिल्म पूरी एक फुल सर्कल वाली जर्नी है। तो उनके साथ काम करना मेरे लिए सौभाग्य की बात है यार कि इतने दिग्गज लोगों के साथ कंधे कंधे मिला करके, एक तो Hrithik Roshan के साथ डांस करना, शेर खुल गए में, फिर डायलॉग बोलना इतने सीनियर एक्टर्स के साथ, बहुत मज़ा आया यार।
तो सर आपने अनिल सर को कभी पूछा है कि वो पैंसठ साल की उम्र में भी पच्चीस के कैसे दिखते?
I think दुनिया पूछती उनसे, सबको पता है कि वो मतलब अपने आप को क्या मेंटेन करके रखा है यार। Hats off.
और ये आपके घर में इतनी सारी जो पेंटिंग्स हैं, तो अनिल सर welcome में majnu bhai बने थे, उन्होंने ही तो नहीं बना के दिए गए?
<laughs> काश majnu bhai की अगर पेंटिंग होती तो क्या मज़ा आ जाता। <laughs>
सर अब दीपिका जी की भी बात छिड़ी है तो आप piku में भी थे, हमें याद है, आप उनके साथ एक शानदार बाकमाल डिनर डेट पे जाते हैं।
जी बिल्कुल
खाना वाना मंगाते हैं अंदर से, सोच रहे होंगे दीपिका के साथ डेट पे गए, तो वो फिर डॉक्टर साहब का फ़ोन आ जाता है, पीकू आपको पता ही है किस चीज़ पे बनी है, तो वो पूप की डिस्क्रिप्शन दे देती है, आप डिस्कस थोड़े हो जाते हैं और वो डेट ख़त्म हो जाती है।
यस। और फिर बोलते हैं why don't you order something, और बोलते हैं नहीं मैं मुझे मुझे भूख नहीं है। हाँ, मुझे हाँ।
विजुअल्स आ रहे होंगे। तो आपको वो कैसा लगा सर, इतनी खूबसूरत लड़की के साथ इतना क्यूट सा, इतना छोटा सा मिक्स फीलिंग्स वाला सीन करके?
यार वो सीन कितना अच्छी तरह लिखा हुआ था ना, मैं पढ़ के, मैं उस वक्त ऐड कर रहा था सुजीत सरकार के साथ, एंड I think कोई बड़ा स्टार कर रहा था वो role as a guest appearance, लेकिन कुछ हो गया और डेट का प्रॉब्लम आ गया, तो उन्होंने मुझे फ़ोन किया कि यार तू कर लेगा। और उस वक्त तो यार मैं बड़े डायरेक्टर के साथ आज भी एक सीन, अगर बड़ा डायरेक्टर हो ना जिनको मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, एक सीन के लिए अगर मुझे बुलाएंगे तो आज भी करूँगा मैं। तो उस वक्त भी वही थॉट प्रोसेस था। तो, एंड मैंने सीन जब पढ़ा, मैंने कहा यार ये कितना फनी सीन है, एक्चुअली वाकई कितना फनी सीन है, कभी और इंडियन स्क्रीन में ऐसा सीन तो कभी देखा ही नहीं हमने। तो मैं तो रेडी था यार, और मैं करना चाह रहा था वो। एंड इवन दीपिका के साथ काम करना उस वक्त, वो इतनी, उस वक्त भी इतनी बड़ी स्टार थी, बच्चन साहब भी थे, हालांकि कोई हमारा सीन नहीं है, इरफान साहब के साथ भी कोई सीन नहीं है, पर वो फिल्म इतनी बड़ी थी कि मैंने कहा यार इतना भी मिल गया ना।
बच्चन साहब भी थे उस, हाँ हाँ, और वो सीन ने छाप भी छोड़ी, देखो आज तक भी याद है हमें।
आज तक लोग इसका जिक्र करते हैं। परसों उसका नाइन्थ एनिवर्सरी था फिल्म का, और मुझे हर चीज़ पे टैग हुआ, और मैं कह रहा हूँ कि यार एक सीन में देखो, तो लोग जो बोलते हैं ना मैं एक सीन नहीं करूँगा, देखो क्या होता है, एक एक सीन करने के बाद तुम Lehren पे इंटरव्यू दे सकते हो ईशान के साथ।
यस। अरे नहीं, नहीं सर, आप बहुत ज़्यादा टैलेंटेड हैं, बहुत ज़्यादा गुड लुकिंग हैं, और मतलब सर, मतलब जैसा हम बचपन से सुनते आते हैं बॉलीवुड हीरो कैसा दिखता है, आप वैसे ही दिखते हैं।
तेरे मुंह में घी शक्कर यार।
और एक्टिंग आप जो पैरेलल सिनेमा वाले एक्टर्स होते थे, जैसे पहले बोलते थे अब तो सब एक्टर्स अच्छे, आप वो भी कर लेते हैं।
यस यस यस, बिल्कुल सही
तो सर थोड़ा सा आपके दिल में हो सकता है ये वो होए, सर जितना आपको लगता है आपको पर्दे पे आना चाहिए था, जितना ऑडियंस को आपको मेन स्ट्रीम बॉलीवुड में देखना चाहिए था, उतना हम देख नहीं पाए। हर आप टिक मार्क, हर आपका बॉक्स है, पर फिर भी क्या वजूहात है?
यार। नाम भी ऐसा स्टार वाला दे दिया माँ बाप ने, akshay oberoi, मतलब ऐसा लगता है कि अगर कोई फिल्म का कैरेक्टर हो जो फिल्म स्टार है उसका नाम ही akshay oberoi होना चाहिए। सही कह रहे हो। और बिल्कुल इसमें आम, आम, क्या कहते हैं, दुख भी हुआ है, बट वो दुख के कारण मैं और मेहनत करता हूँ। अगर मुझे ये चीज़ें मिल जाती ना, देखो हर एक आदमी का लिखा हुआ है, जो डेस्टिनी है ना, आप उसको चेंज नहीं कर सकते। तो यूनिवर्स को ये सिखाना था मुझे कि तुम मेहनत करो और उसका फल तभी तुम्हें मिलेगा, धीरे धीरे तुम्हें मिलेगा। अगर पहले 26 साल में मिल जाता ना तो आज मैं ऐसी बातें नहीं करता, और आज मैं अलग इंसान होता, और शायद एक्टिंग पे तवज्जो नहीं होता, बाकी चीज़ों पे तवज्जो होता कि गाड़ी कौन सा ले रहा हूँ, घर कौन सा ले रहा हूँ, पैप्स कौन से मेरी फ़ोटो खींच रहे हैं, कौन सा लुक में आऊँगा अभी, ये सारी चीज़ों पे ध्यान होता, ना कि क्राफ्ट पे।
यस,
तो यूनिवर्स आपको वही देता है, सही टाइम पे देता है जो आप डिज़र्व करते हैं, उसी वक्त पे आपको सिखाता है। तो I am very happy कि मेरी जर्नी ऐसी गई है, क्योंकि आज के डेट में मैं हर एक चीज़ को ऐसे वैल्यू, अब जाकर के मुझे मेन स्ट्रीम सिनेमा में एंट्री मिल रही है fighter के बाद, और अब इतने साल काम कर लिया कि अब मैं, मेरे अंदर कोई बदलाव नहीं आ सकता, मैं वही इंसान हूँ। तो थैंक गॉड कि ऐसा हुआ है, मुझे वही सही टाइम पे चीज़ें मिल रही हैं, तो मैं धीरे धीरे उसको ऑब्जॉर्व कर रहा हूँ, समझ रहा हूँ, क्योंकि ये बड़ी एबनॉर्मल सा करियर है ये। अगर मुझे 26 साल में इतना अटेंशन मिल जाता, तवज्जो मिल जाता, लोग मेरा नाम चलाते, लड़कियाँ मेरे मेरे पीछे पागल होती, मैं भी पागल ही हो जाता। सच बात तो यही है। तो धीरे धीरे मिलना, slow and steady wins the race कहा जाता है ना, वो सही है।
Wins the race. सर आपके सर संस्कार इतने, बिल्कुल ये आपके परवरिश का कमाल है। मैं एक और बात बता दूं कि हम लोग थोड़ा धूप से आए और सर का शूट भी चल रहा था, तो मैंने तो शायद अभी तक ऐसा देखा नहीं है। ये आदमी एक्टर है, ये स्टार है, सीरीज़ में आता है, मूवी में आता है, ये मेरे लिए और मेरे क्रू के लिए चार ग्लास लाया और उसने खुद अपने हाथों से भर के पिलाया।
अरे यार।
तो ये ऐसे कौन करता है भाई, इतना वो डाउन टू अर्थ कैसे कोई हो सकता है यार।
अरे देखो, ये ज़िंदगी तुम्हें सिखाती है चीज़ें। मैंने इतने धक्के खाए हैं ना और इतना रिजेक्ट हुआ हूँ कि मैं हर एक चीज़, हर एक इंसान की वैल्यू करता हूँ। और हर एक, अगर तुम मुझसे मेरा इंटरव्यू ले रहे हो तो मैं कभी भूलूंगा नहीं, मुझे याद रहेगा, तुम्हारा नाम याद रहेगा, बिकॉज़ ज़िंदगी ने मुझे ये चीज़ें सिखाई हैं। तो जो मतलब वो ठोक, ज़िंदगी की ठोकरों को सिखाती हैं चीज़ें आपको यार। और अगर, अगर शायद, और वही मैं कह रहा हूँ, अगर 26 साल में मेरी पहली फिल्म आती जब मैं 25 या चौबीस का था, अगर वो चल जाती तो वो आदमी ऐसे पानी नहीं देता, वो बोलता है मैं स्टार हूँ ब्रो, एंड फिर वो एक्टर भी नहीं रहता वो आदमी।
हाँ
जो आदमी ये चीज़ें भूल जाता है ना, इंसानियत भूल जाता है ना, वो एक्टर नहीं रहता है। फिर वो अलग कुछ स्टार है, वो वो अलग आदमी है, वो एक्टर नहीं।
बिल्कुल। और आप वैसे नहीं, आप धरती से जुड़े हुए हैं।
धरती से जुड़ा हूँ और ऐसे ही चला जाऊँगा जैसे हूँ आज। और हमेशा पहले, सबसे पहले क्राफ्ट होगा मेरे लिए, एक्टिंग होगी मेरे लिए, बाकी सारी चीज़ें साइड में हैं।